ग्रेट मॉर्निंग दोस्तों, ग्रेट मॉर्निंग आप सभी का आज के इस lecture number three, you know chapter number three, lecture number three, NISM five A series mutual distribute fund distributors के लिए। बेटा in the last lecture I have told you how you know mutual fund is a three tier system. आज के इस लेक्चर के थ्रू हम कुछ आगे चलने वाले हैं, कुछ और बताऊंगा और बड़ा मजा आने वाला है। मैं चाहता हूं कि आज बिगिनिंग में ही, लेक्चर के स्टार्टिंग में ही थोड़ी सी ऐसी बातें बता दूं। आप एक छोटी सी क्लिपिंग देखिए, पहले तो ध्यान से देखना कि मैं क्या दिखाना चाहता हूं और बताना क्या चाहता हूं। कुछ करके दिखाना है आपने भी लाइफ में बेटे, तभी लाइफ में आगे चलेंगे। मुश्किलें आएंगी, परेशानियां आएंगी, लेकिन आपको आगे चलना है। देखिए जरा एक बार, चक लैण दे अज फटे चक लैण दे, mutual fund के फट्टे चक लैण दे। आपने mutual fund के फट्टे चक देने हैं यार, पास तो होंगे लेकिन आपको अमीर बनना है, लोगों को अमीर बनाना है, सबके भले में आपका भला है, क्लाइंट को प्रॉपर नॉलेज देनी है और उसके लिए मेरे लेक्चर्स आपको बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं। आइए, मैं भूपेश आनंद। देखिए दोस्तों, पीपीटीज मैंने आपके साथ लास्ट क्लास में शेयर की थी, मैं and I have share the workbook also. ये वर्कबुक आपके सामने आ रही है। Structure of the mutual fund we have already seen. There are four learning objectives और learning outcomes which we have to see. First is the legal structure of mutual fund, second is the key constituents और कंपोनेंट्स ऑफ mutual fund. मैंने ये दोनों के दोनों आपके लिए कर दिए, वो बड़े डिटेल में बताए। इसके बाद जब आप वर्कबुक पढ़ते हैं या नहीं भी पढ़ते तो easily you can easily attempt your questions, क्योंकि मैंने मेन हाईलाइट्स पॉइंट्स, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनको बुलेट पे हाईलाइट बार बार रिपीट किया है। बार बार देखो, हजार बार देखो, देखने की चीज है, बार बार देखो। बेटे मैंने मैंने जान के रिपीट किया, मैंने कहा आप कमर सीधी करके बैठे, मैंने कहा मोबाइल फोन में नहीं देखना। आप ये मानिए ना कि आपने मेरे इस कोर्स के लिए एक लाख रुपए पे किया। आप ये क्यों सोचते हो कि आप फ्री में mutual fund देख रहे हो? बस वहीं पे दिक्कत है, क्योंकि आपके थॉट प्रोसेस में अगर आप पैसे देते हैं ना किसी रेस्टोरेंट में, तो आप एक एक चीज अच्छी तरह से चाट चाट के खाते हैं, है ना, और जहां फ्री मिलता है ना वहां छोड़ देते हैं। बेटे आप ये मानो कि ये आपको एक लाख रुपए का लेक्चर्स आपने भूपेश आनंद के बाय किए हैं, आपको उतनी वर्थ लेनी है।
तो वर्कबुक में वी हैव डिस्कस दीज, तो स्ट्रक्चर हमने डिस्कस कर दिया, की कॉन्स्टिट्यूएंट्स भी डिस्कस किए। आज के इस लेक्चर के थ्रू मैं बेसिकली आपको थर्ड लर्निंग आउटकम बताना चाह रहा हूं, third learning objective which is in relation to the organisational structure of asset management company. बेटे AMC plays a very important role. Main खेल एएमसी का है। पिक्चर में हीरो हीरोइन का काम एएमसी करेगी। प्रोड्यूसर और डायरेक्टर, प्रोड्यूसर हो गए स्पॉन्सर, डायरेक्टर हो गए ट्रस्टीज। बेटे उनका नाम तो आएगा थोड़ा सा, लेकिन मेन जो मूवी चलती है या फ्लॉप होती है वो शाहरुख खान या आलिया भट्ट या रणबीर कपूर या कैटरीना कैफ की वजह से ऊपर नीचे जाती है। तो मैं कहूंगा those hero heroines are asset management companies, and when I say asset management companies you should be aware that what is the organisational structure of a asset management company. किसी भी एसेट मैनेजमेंट कंपनी का ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर क्या होगा? We have seen the structure of mutual fund. आज हम धीरे धीरे प्यार को बढ़ाएंगे, आगे जाएंगे और हम लास्ट पॉइंट पे पहुंचेंगे कि यार एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, उसमें कौन से लोग होते हैं, उसमें चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर कौन होता है, उसमें सिक्योरिटी एनालिस्ट कौन सा होता है, सिक्योरिटी डीलर्स कौन से होते हैं, चीफ मार्केटिंग ऑफिसर कौन है, चीफ कंप्लायंस ऑफिसर कौन है। इन सभी बातों को सीखेंगे क्योंकि आपके एग्जामिनेशन में आ भी सकते हैं, नहीं भी आ सकते हैं, लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो समझ आएगा। अच्छा, मैंने वैसे आप सभी के साथ लास्ट लेक्चर में एक, एक बड़ा प्यारा सा, you know, I have, I have, I have shared a very beautiful PPT जो मैंने प्रिपेयर किया है, है ना। ये पीपीटी इतनी इंपॉर्टेंट है। बेसिकली ये पीपीटी जो मैंने प्रिपेयर किया बेटे आज के लेक्चर के लिए प्रिपेयर हुई थी, क्योंकि इसमें बेसिकली अगर आप देखें तो organisational structure, organisational structure of AMC की ज्यादा बातें हो रही हैं। Organisational structure, organisational structure of AMC की बातें ज्यादा हो रही हैं। एसेट मैनेजमेंट कंपनी एक ऐसी कंपनी जो एसेट्स को मैनेज कर रही है। कौन से एसेट्स? वही वाले स्कीम्स वाले, 11 इक्विटी के, 16 डेट के, 6 हाइब्रिड के, बाकी जो आपको बताए थे टोटल 40-45 स्कीम्स। उन एसेट्स को जो मैनेज करता है कि कब खरीदें कब बेचें, बेटे वो पूरी फोर्स चाहिए उनको। अभी मैं आपको एसबीआई mutual fund की एएमसी दिखाऊंगा, हाईएस्ट सबसे ज्यादा एसेट अंडर मैनेजमेंट है। आपको हैरान हो जाएंगे यार, आप आपको लगेगा इतनी बड़ी मैनेजमेंट कर रहे हैं ये, तो इनको कितने ज्यादा फोर्स चाहिए, पूरे टीम मेंबर्स चाहिए। खाली ट्रस्ट से, खाली स्पॉन्सर से, खाली एक एयूएम बनाने से भी नहीं होगा, एएमसी बनाने से भी नहीं होगा बेटे। उनको लेबर फोर्स चाहिए, उनको मार्केटिंग ऑफिसर्स चाहिए, उनको एनएफओस लेकर आने हैं, उनको सिक्योरिटी एनालिस्ट चाहिए, उनको सिक्योरिटी डीलर्स चाहिए। तो आज के इस लेक्चर में हम basically learning objective number C करने वाले हैं। आप चेक करिए ना, <clears throat> मैंने इसमें आपके लिए क्या लिखा है, मैं थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूँ जैसे कि आपको दिखे। ये देखिए बेटे, ये देखिए, ये देखिए, मैंने यहाँ पर आपके लिए यहाँ पर एसेट मैनेजमेंट कंपनी में, एसेट मैनेजमेंट कंपनी में नीचे एरो डाला, डाला और उसमें लिखा कॉम्प्लायंस भी चाहिए, फंड मैनेजमेंट भी चाहिए, ऑपरेशनल एंड कस्टमर सर्विसेज भी चाहिए।
अब फंड मैनेजमेंट में एनालिसिस भी होना चाहिए, फंड मैनेजर अलग होना चाहिए, डीलर्स भी होने चाहिए। उसी तरह से अगर आप देखें ऑपरेशनल एंड कस्टमर सर्विसेज में रजिस्ट्रार होना चाहिए, कस्टोडियंस होना चाहिए, फंड अकाउंटिंग होना चाहिए, कैश मैनेजमेंट होना चाहिए, ऑडिटर्स होने चाहिए। तो आज के इस लेक्चर में हम सभी का रोल देखेंगे, उनको समझेंगे लॉजिकली है क्या, और वो जो एग्जाम्पल्स हैं मैं बताऊंगा, आप लिखेंगे और मैं रियलिटी में एसबीआई mutual fund को के पास लेके जाऊंगा, आप वहां से रिलेट करेंगे, you know, and then you can easily find out the things कि भाई मैं क्या कहना चाहता हूं। तो आप थोड़ा सा कमर सीधी करके बैठेंगे, मोबाइल फोन में नहीं देखेंगे, लैपटॉप या डेस्कटॉप पे देखेंगे और नोट करेंगे यार। आइए आइए भूपेश आनंद के साथ, आइए दोस्त, मैं भूपेश आनंद आज आपके सामने बड़ी प्यारी प्यारी सी बातें को डिस्कस करूंगा। And here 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 I am going to start with great morning chapter number 3। बेटे कोई नहीं कराएगा ना लिखवाए, मैं खाली पीपीटी बोल रहे हैं आजकल, सब ऐसी क्लास कर रहे हैं क्योंकि अब बेटे मैं पीपीटी भी बना रहा हूं, मैं एसबीआई mutual fund भी दिखाऊंगा। I am telling you I will be showing this slides also so that you can get an idea. Lecture 3 legal structure of mutual fund हम डिस्कस कर रहे हैं, लेक्चर नंबर 3, चैप्टर नंबर 3, and today I will be starting with organisational structure of asset management company. मैंने अभी अभी आपको बताया था कि एसेट मैनेजमेंट कंपनी के पीछे बैक शो में, किसी मूवी के बैक शो में बड़े सारे लोग होते हैं, हमें दिखते नहीं है। कैमरामैन होता है, एडिटर होता है, सिंगर होता है, स्टोरी राइटर होता है, डायलॉग राइटर होता है, और भी बड़े सारे होते होंगे। अब मूवी हम जनरली कहते हैं ये हीरो हीरोइन की वजह से चली, ठीक है, बट उसके पीछे भी तो लोग चाहिए। जब तक उनको सपोर्ट नहीं मिलती तो वो कर ही नहीं पाते मूवी भी। तो एसेट मैनेजमेंट कंपनी में मैं आज आपके सामने 6 लोगों की बात करने वाला हूं। Basically, as per your workbook, there are 6 people, you know, which are there, which form a organizational structure of a asset management company. आपको ये 6 के 6 के नाम लिखने हैं। पहला है जी चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर। आप लिख रहे हैं चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर, सब लिख रहे हैं। इसके घर का जैसे आपका नाम है ना, आपके घर का भी तो नाम है चिंटू बबलू, इसके घर का भी नाम है जी। इसके घर का पता क्या नाम है? चीफ, ये देखिए चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर, इसको बोलते हैं सी आई ओ, इसको बोलते हैं एस ए, इसको बोलते हैं एस डी, है ना। छोटे छोटे नाम है, आपके घर के नाम भी तो अलग अलग हैं, चिंटू, बंटी, बबली, नेपाली, छोटू, है ना, बाहर के नाम अलग हैं। तो फुल नाम है chief, chief investment officer, fund manager, security analyst, security dealers, Chief marketing officer, chief operating officer and last में कंप्लायंस ऑफिसर। अब मेरी कहानी शुरू हो रही है, ध्यान से मेरी कहानी को सुनना है कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं। मैं एक चर्चा करूंगा, डिस्कशन करूंगा, हवन करेंगे, हवन करेंगे, हवन करेंगे। आप मुझे एक लॉजिकली बताइए कि अभी एसेट, एसेट अंडर मैनेजमेंट अगर मैं आपके इसको लेके चलूं सीधा एक सेकंड के लिए, मैं कुछ दिखाना चाह रहा हूं, इसलिए थोड़ा सा मैं एक पहले आपको एसबीआई mutual fund की बात बता दूं। ये देखिए जी, एसबीआई mutual fund में 8.87 लाख करोड़ का एसेट मैनेज्ड है, सबसे ज्यादा बेटे उस 45 mutual fund में। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के जो एसेट्स हैं वो प्रॉपरली ज्यादा मैनेज्ड हैं, 8.87 लाख करोड़ रुपीस। अब आप ये बताओ, इतने सारे पैसे आप जीरो जीरो लगाओगे तो आपको खुद ही नहीं पता चलेगा कितने जीरो आते हैं। बच्चा कहता है करोड़ों में कितने जीरो आते हैं, थप्पड़ मारो खींच के, लाख में कितने जीरो आते हैं, लाख करोड़ में कितने जीरो आते हैं, करते रहो, कैलकुलेटर फट जाएगा। अब बताओ इसके लिए क्या इन लोगों को क्या सच में बड़ी टीम चाहिए या नहीं चाहिए? मैंने इस बात को ध्यान में रखते हुए एसबीआई की mutual fund की एक और वेबसाइट को खोला और उसमें देखा कि there are huge number of you know security organizational structure, huge number of compliance officers, huge number of security analyst, huge number of, हर एक स्कीम का एक उन्होंने सीआईए बना दिया है, मतलब फंड मैनेजर बना दिया है, चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर प्रिपेयर कर दिया है। तो मैं उन सभी बातों को आज एक बार आपके सामने चाहता हूं कि आप लिखेंगे और लॉजिकली हम तभी समझ पाएंगे। आइए जी, आइए जी, आइए दोस्त, बड़ी प्यारी सी बात करने जा रहा हूं, आ जाओ। और आप अगर नहीं लिखे, इन छह के नाम लिख दो। मैं पहली बात, फर्स्ट पॉइंट, मैं आ गया सर, एएमसी का ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर बताया, उसके ऊपर मैंने आपको बताया एएमसी के ऊपर कौन होता है, ट्रस्टीज या स्पॉन्सर्स। अब ट्रस्टीज भी क्या करते हैं, उसके नीचे, उसके और एएमसी के बीच में इधर there will be managing director और there will be executive director और there will be a chief executive officer, ठीक है। वो एएमसी का हेड होता है, ठीक है। Headed, AMC is headed by, not by trustees, because trustees must have appointed a, a managing director or executive director or a, uh, that CEO. तो अभी उसके बाद आती है एएमसी। एएमसी में मैंने कहा जी एएमसी का मेन काम क्या है, अलग-अलग स्कीम्स हैं, इनकी अलग-अलग स्कीम्स हैं, इन सभी स्कीम्स में, इन सभी स्कीम्स में इनको मैनेज करना। अब मैनेज करने का मतलब क्या है, कौन से एसेट्स खरीदने हैं, कौन से एसेट्स बेचने हैं, इन्फोसिस खरीदूं, टीसीएस खरीदूं, ये डेट ले लूं, ये मनी मार्केट लूं, ये गवर्नमेंट के सिक्योरिटीज बाय करूं, क्या करूं। चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर को हेल्प चाहिए होती है कि भाई क्या सच में इस स्टॉक को लेने से हमें फायदा होगा, तो there has to be security analyst.
आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो क्या सीधा डॉक्टर आपको दवाई देता है? हाँ ठीक है, बीमारी है आपको, लेकिन वो आपसे बड़ी सारी बातें पूछता है, आपसे चीजें समझता है, फिर आपके टेस्ट कराता है और उसके बाद जाकर आपको कहता है साहब आपकी ये मेडिसिन है। तो डॉक्टर हुआ चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर, पहले वो एनालाइज करेगा यार, तो उसको एनालाइज करने के लिए कुछ लोगों की मदद की जरूरत होती है। Those people who are analysing, you know, those who are CFAs, chartered financial analyst, those who are chartered accountants, those who are company secretaries, those who are fundamental analysts, those who are technical analysts, they have done the course from NISM, SEBI से उन्होंने कोर्स किया हुआ है, उनके पास स्किल है, तो वो गहराई में जाते हैं, फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं, टेक्निकल एनालिसिस करते हैं, बड़ी सारी बातों को समझते हैं, देखते हैं। जब वो इतनी सारी बातों को समझते हैं और देखते हैं तो एक ओपिनियन लेकर आते हैं कि yes it is better, you know, out of these, these 20 stocks are better, you can buy. तो ये एक security analyst, analyst chief investment officer को अपनी ओपिनियन देता है कि आप 20 स्टॉक ले सकते हैं। अब चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर की मर्जी है कि वो ले या नहीं ले, उसकी ऑप्शन है। अब गेम उसके पाले में है। कई बार ऐसा भी होता है कि वो 20 के 20 स्टॉक्स ले लेता है as discussed by security analyst. Sometimes there are more number of huge number of security analyst, hundreds of security analyst are there in SBI mutual fund because they have a huge AUM, that is asset under management. I have just shown you सबसे टॉप में 45 में से सबसे ज्यादा AUM SBI के पास है। तो अब स्मॉल जो कंपनीज होती है उनके पास एक दो होते होंगे सिक्योरिटी एनालिस्ट, मैं अब उसमें नहीं जा रहा, मतलब security analyst is directly related with asset under management. Now chief investment officer के पास अब ऑप्शन है कि वो 20 के 20 स्टॉक ले, 20 में से 10 ले, 10 में से 5 ले, या क्या करे, उसकी मर्जी है। अच्छा, मान लेते हैं चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर को लगता है या फंड मैनेजर और chief investment officer is one of the same thing, they want to buy 10 stocks out of those 20। तो 10 स्टॉक्स को कौन खरीदेगा, कौन बाय करेगा? एनालिस्ट थोड़ी करेगा, चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर भी नहीं करेगा। तो क्या करेगा chief investment officer? Security dealer को बुलाएगा कि ए डीलर इधर आ, ये 10 स्टॉक खरीद ले, इतने यूनिट, इतने शेयर्स, इतने डेट, इतने मनी मार्केट खरीद के रख ले और कस्टोडियन को दे दे। इट मींस एक नए व्यक्ति का रोल आ गया जो एएमसी के ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर में आएगा। मैंने कहा एएमसी के ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर में एक तो था चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर, एक था सिक्योरिटी एनालिस्ट, एक था सिक्योरिटी डीलर। डीलर मतलब जो एक्चुअली में सेल और परचेज ऑफ सिक्योरिटीज को खरीदेगा, बेचेगा, उसको बोलते हैं बेटे सिक्योरिटी डीलर। आई थिंक आपको समझ आ रहा है। अच्छा, जब आपको लॉजिकली ये बात पता होगी ना तो फिर आप बड़ी से बड़ी किताब से भी पढ़ेंगे तो आपको समझ आ जाएगा कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं। इसलिए मैं चाहता हूं firstly you should visit, you should watch my video और फिर आगे आए। ठीक है, तो मैंने यहां पर आपके सामने एक बात ये रखी कि सभी mutual fund के पास डिफरेंट स्कीम्स होती हैं। अब डिफरेंट स्कीम्स में बड़े सारी बातें होती हैं, जैसे मैंने कहा 45 mutual fund है, 50 स्कीम है, 2000 तो टोटल वो आ गए, है ना। बड़ी सारी बातें होंगी, बड़ी सारी चीजें होंगी। तो जनरली सिक्योरिटी एनालिस्ट रखते हैं। सिक्योरिटी एनालिस्ट का काम मैंने अभी बताया क्या, टू एनालाइज द स्टॉक, अभी हम पीपीटी देखेंगे, to advise the fund manager and the number of security analyst depend upon the assets under management. ठीक है सर, ये बात तो बिल्कुल समझ आ गई। अब चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर के पास दो व्यक्ति हैं, दो पप्पू हैं। एक पप्पू का नाम है सिक्योरिटी एनालिस्ट, जो एनालाइज करके बताएगा। डिसीजन फाइनल किसकी होगी? इन्वेस्टमेंट ऑफिसर की। जो डिसीजन होगी उसको इंप्लीमेंट करने के लिए सीआईओ के पास एक नया व्यक्ति आएगा जिसका नाम है security dealer. Now that person, you know, will actually buy and sell those TCS के शेयर्स लेने, इन्फोसिस के लेने हैं, टाटा मोटर्स के लेने हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज लेनी है, लिक्विड फंड, लिक्विड एसेट्स लेने हैं। All these implementation work will be done by the security dealer. I think अब आपको पिक्चर समझ आ रही है। ठीक है सर, तो आपको तीन लोग समझ आ गए स्ट्रक्चर में, है ना। अच्छा आप ये बताओ, अब मैं धीरे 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 प्यार को बढ़ाएँगे। जैसे मैंने कहा there are 6 people, you know, we will see the PPTs also, chief investment officer, security analyst, security dealers, चार तीन तो बता दिए। अब मेरे को तीन और बताने हैं। एक बताना चीफ मार्केटिंग ऑफिसर, एक बताना चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर, एक बताना है कॉम्प्लायंस ऑफिसर। बस आपको अगर मेरी आने वाले 2 मिनट एक कहानी समझ आ गई तो आप इजीली कर सकते हो। आप ये बताओ ना, आप जब भी एडवर्टाइजमेंट देखते हो, जब आप टीवी ऑन करते हो, जब आप एफएम देखते हो या जब भी यूट्यूब का वीडियो देखते हो, तो कई बार आपने देखा होगा कि किसी mutual fund की आपको एड आती है, they are coming with new fund offer. बेटा नई स्कीम्स है, 50 तरह की स्कीम्स है। वो बात अलग है इंडेक्स फंड या फंड टू फंड या एक्सचेंज ट्रेडेड में एक से ज्यादा स्कीम्स हो सकती हैं, बाकी सब में तो एक एक स्कीम होगी। मैं कहता हूँ टोटल 50 स्कीम है। कई बार you know that mutual fund is coming with a new issue, उसको बोलते हैं न्यू फंड ऑफर। अब न्यू फंड ऑफर हम लेकर आए, अगर खाली अपने मुँह में ही रखेंगे तो क्या कोई ले लेगा? हमें बोलना पड़ेगा, मुँह खोलना पड़ेगा। We have to give the advertisement. हमें, हमें यूट्यूब में, हमें डिस्ट्रीब्यूटर्स को, हमें investors को, हमें न्यूज़पेपर में, मतलब हमें शोर मचाना पड़ेगा कि हम आ गए, हम आ गए, हम आ गए, हम आ गए। और and you must be watching that new fund offer. कई बार आता है, है ना, 10 रुपए यूनिट का जो डायरेक्टली आप कंपनी से ले सकते हैं mutual fund से। It can be open ended or closed ended. We are not going in that detail. We have already discussed that. But the point is, आजकल का जमाना बेटे बिकने का है। जैसे लक्स का साबुन बेचना हो तो जब तक एक हीरोइन आकर ये नहीं कहती, कैटरीना कैफ जब तक ये नहीं कहेगी, है ना, दीपिका पादुकोण आकर जब तक ये नहीं कहेगी कि मैं लक्स के साबुन से नहाती हूं, तब तक कोई नहीं लेगा। क्योंकि दीपिका पादुकोण को चाहने वाले बहुत होंगे यार। इसका मतलब मार्केटिंग का जमाना है। अमिताभ बच्चन कितने लोगों का ब्रांड एम्बेसडर है, कितनी ब्रांड्स का।
तो सवाल ये आता है कि अब हमें उस एनएफओ को या उस एग्जिस्टिंग स्कीम को लोगों तक पहुंचाना है, तो उसके लिए हमें मार्केटिंग ऑफिसर चाहिए। मार्केटिंग ऑफिसर के नीचे भी बहुत सारे लोग होंगे, डिजिटल मार्केटिंग वाले लोग होंगे, एनालिस्ट होंगे, गूगल पीपीसी होगी, ये होगा। तो बेटे आपको थोड़ा सा समझ आ रहा है मैं जो कहना चाह रहा हूँ, क्या कहना चाह रहा हूँ, चीफ मार्केटिंग ऑफिसर। अब आपके माइंड में एक पिक्चर बन गई, तो अब आप जब पिक्चर से पढ़ेंगे, रिलेट करेंगे, तो आपको सब कुछ समझ आएगा। अब आप कोई भी ऐड देखेंगे ना तो आपको लॉजिकली पता चलेगा, हाँ ये है चीफ मार्केटिंग ऑफिसर। ठीक है जी, न्यू फंड ऑफिसर, और उसमें अब new fund, new fund, new fund offer में मार्केटिंग ऑफिसर को investors को भी बताना है, इंडिविजुअल्स को बताना है, कॉमन आदमी को बताना है, मिडल मैन को बताना है, डिस्ट्रीब्यूटर्स जो आप बनने वाले आपको बता, बताना है। So it is a task of that particular person that is named as chief marketing officer. So in AMC there are 6 people who are very important. I think I have already discussed 4, बाकी दो बताने हैं। मैं चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर की बात करने जा रहा हूं। बेटे चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर का मतलब है कि पूरे डे टू डे की इतनी सारी ऑपरेशंस होती हैं, है ना, सैलरीज हैं, ये है, वो है, पेरोल है, खर्चे हैं, इलेक्ट्रिसिटी है, पानी है, एएमसी है, रेंट है। तो ये चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर नहीं करेगा, सिक्योरिटी एनालिस्ट भी नहीं करने वाला, सिक्योरिटी डीलर भी नहीं करेगा, चीफ मार्केटिंग ऑफिसर भी नहीं करेगा। बेटे ये सारा धंधा वंदा कौन, मतलब ये जो नॉर्मल ऑपरेशंस का काम है, है ना, इसको हम बोलते हैं चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर। तो chief operating officer mutual fund regulations के हिसाब से नाइन लॉट्स इन देयर आर। अब सवाल ये भी तो आता है कि इतनी सारी कॉम्प्लाइंसेस भी हैं, इतनी सारी बातें भी हैं, तो उसके लिए कॉम्प्लाइंस ऑफिसर भी होगा, because, because the mutual fund product is a regulated product, because that is regulated as per mutual fund regulations 1996। तो सेबी की बातें माननी पड़ेंगी, आरबीआई की बातें माननी पड़ेंगी, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की बातें माननी पड़ेंगी, तो इन सब के हमें कॉम्प्लाइंसेस करने पड़ेंगे, रिटर्न फाइल करनी पड़ेंगी। तो इसको हम बोलते हैं कॉम्प्लाइंस ऑफिसर। कॉम्प्लाइंस ऑफिसर भी समझ आ गया और चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर भी समझ आ गया। बेटे मैं आपको सही बता रहा हूँ, अगर आपने ये मेरी स्टोरी थोड़ी सी ध्यान से सुनी है ना, तो लॉजिकली आपको यहाँ पे सब कुछ इजीली समझ अब आ जाएगा अगर आप पढ़ेंगे। वैसे पढ़ने की इतनी कोई जरूरत है भी नहीं, मैं आपको सही बता रहा हूँ। अब देखिए ना, ये देखिए ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर में इन्होंने क्या लिखा है, this is organisational structure of a asset management company. अब आपको लॉजिकली सब बातें समझ आएंगी। कॉम्प्लायंस फंक्शन है, फंड मैनेजमेंट है, है ना, फंड मैनेजमेंट है और कस्टमर सर्विसेज हैं। तो ये आप थोड़ा सा अब रिलेट करें, जैसे मार्केटिंग टीम है, अदर फंक्शंस हैं। तो मैंने इसकी एक आपके लिए स्टोरी बना दी है ना, स्टोरी से आपको, आपको समझ आएगा। तो अब नेक्स्ट लेक्चर में हम जो करने वाले हैं उसका नाम है role and support function of service providers. अभी तक मैंने जस्ट बताया आपको ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर ऑफ एएमसी। तो मिलते हैं बेटा नेक्स्ट लेक्चर नंबर 4 में। Be happy, be jolly, be cheerful.